अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel Foodie Taste Lab. कैसे आप सब? आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी makhandi halwa की, जो कि सर्दियों में बहुत ज़्यादा खाया जाता है और बहुत टेस्टी बनता है। अगर आप ऐसा हलवा बनाना चाहती हैं तो वीडियो पूरी देखिएगा, इसे स्किप मत करें। चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, ढाई कप सूजी, ढाई कप चीनी, पिसी हुई इलायची, एक गिलास पानी, ढाई कप घी और दो कप दूध। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बाउल में हमने सूजी डाल ली थी। अब साथ ही हम उसमें डालेंगे पानी। पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और साथ इसको अच्छी तरह मिक्स करते जाएंगे। पानी अपने रूम टेम्परेचर वाला लेना, ठंडा या गर्म पानी नहीं लेना इसमें। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और सूजी को हम 10 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे ताकि हमारी सूजी फूल जाए अच्छी तरह से। सूजी को भीगे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसे बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए एक कढ़ाई में हम डालेंगे घी। जब घी गर्म हो जाए तो अपनी भीगी हुई सूजी हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए सूजी 10 मिनट भीगने के बाद इस कंडीशन में आ जाएगी। अब सूजी को हम भूनना शुरू करते हैं। इसमें हमें मुसलसल चमचा चलाते जाना कि सूजी नीचे ना लग जाए। इसे इतना भूनेंगे कि सूजी लाइट ब्राउन हो जाए। इससे हमें 15 से 20 मिनट लग जाएंगे। ये देखिए सूजी को भूनते हुए मुझे 10 मिनट हो चुके हैं। साथ इसमें मैं ऐड कर रही हूँ इलायची पाउडर खुशबू के लिए। अब इसको हम मुसलसल 10 मिनट और भूनेंगे कि ये घी छोड़ना शुरू कर दे। ये देखिए 10 मिनट के बाद सूजी हमारी दानेदार शेप में आ गई है और उसने घी भी छोड़ दिया है। इसमें जो पानी था वो भी अच्छे तरीके से खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हलवा हमने सारा अपना लो फ्लेम पे पकाना है, इसमें हाई फ्लेम नहीं करनी है हमने। चीनी को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसको अब हमने इतना भूनना है कि इसका कलर ब्राउन हो जाए। मुसलसल हमने इसमें चम्मच चलाते जाना है कि हलवा नीचे ना लग जाए हमारा। ये देखिए सूजी अच्छे तरीके से ब्राउन हो चुकी है। माशाल्लाह से इसका कलर भी बहुत अच्छा है। यही कलर हमें चाहिए था। जब सूजी का ये कलर हो जाए, अब इस पॉइंट पे आके हमने इसमें दूध ऐड करना है। दूध ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। बहुत ही मज़े का हलवा बनता है और सर्दियों में खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम इसको इतनी देर के लिए पकाएंगे कि दूध हमारा सूजी में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और घी ऊपर आना शुरू हो जाए। ये देखिए मुझे सूजी को भूनते भूनते 10 मिनट हो चुके थे। 10 मिनट के बाद हमारी सूजी का कलर माशाल्लाह कितना अच्छा आ चुका है और घी भी सारा अलहदा हो गया इसमें से। इस पॉइंट पे आके हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारा हलवा पक के तैयार हो चुका है। हलवे को प्लेट में डाल के ठंडा कर लिया था। जब ठंडा होने के बाद हलवा अच्छे तरीके से सेट हो जाए तो उसको आप पीसीस में भी कट कर सकते हैं। हमारा makhandi halwa बहुत ही मज़े का बन के तैयार हुआ है। दिख-, दिखने में भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत मज़े का लगेगा।
अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो मैं लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं, इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलेगी। अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।